तो दोस्तों फाइनली ओप्पो ने अपना Reno 5 Pro 5G smartphone officially announce कर दिया है और आज की इस वीडियो में हम करने वाले हैं इसी की एक डिटेल्ड Unboxing और देखते हैं कि इसमें हमें क्या क्या स्पेक्स देखने को मिलते हैं और ये किस प्राइस पे आता है। तो पहले तो यहाँ पे बॉक्स पैकेजिंग बहुत ही सिंपल की गई है और इसी के साथ में Reno 5 Pro 5G यहाँ पे मेंशन किया गया है और इस टेक्स्ट में आपको एक कलर्स का मिक्सचर देखने को मिलता है जो कि बहुत ही अच्छा लगता है। तो अब जल्दी से ओपन कर देते हैं इस बॉक्स को और देखते हैं बाकी की बॉक्स कंटेंट्स। तो सबसे ऊपर ये सेक्शन रखा हुआ मिल जाता है जिसमें हमें यूजर मैनुअल और स्टार्टअप गाइड देखने को मिलती है। बाद में ये रहा हमारा डिवाइस जिसे मैं बाजू में रख देता हूँ। उसी के नीचे हमें देखने को मिल जाता है एक अच्छी क्वालिटी का टीपीयू केस, बाद में एक 65 वाट का सुपर वुक 2.0 चार्जर, एक यूएसबी टाइप सी केबल और एयरपॉड स्टाइल वाली ईयरफोन्स। बस यही सारी एक्सेसरीज आपको बॉक्स में देखने को मिलती है और ये रहा हमारा डिवाइस। तो पहले तो बात करते थे इसी डिस्प्ले की। तो यहाँ पे आपको देखने को मिल जाता है एक 6.55 इंच का फुल एच डी प्लस रेजोल्यूशन वाला AMOLED Panel, उसी के साथ में 90 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट है और 180 हर्ट्ज का टच सैम्पलिंग रेट भी दिया गया है। और ये जो डिस्प्ले है वो आपको कर्व्ड देखने को मिल जाता है जो कि बहुत ही प्रीमियम लुक यहाँ पे दे देता है। तो सेम टू सेम यहाँ पे Reno 4 Pro की तरह ही आपको डिस्प्ले और पैनल की क्वालिटी देखने को मिलती है। और जो इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट स्कैनर है वो बहुत ही एक्यूरेट और फास्ट है। और ऊपर टॉप लेफ्ट कॉर्नर में आपको 32 मेगापिक्सल की सेल्फी भी दी गई है इसी पंच होल कटआउट में। बात करें फिजिकल ओवरव्यू की तो नीचे की तरफ आपको मिल जाता है एक type C port, single speaker grill और एक डुअल सिम स्लॉट। यहाँ पे आपको माइक्रो एसडी कार्ड का सपोर्ट नहीं दिया गया। लेफ्ट साइड में है वॉल्यूम रॉकर्स, राइट साइड में आपको देखने को मिल जाएगा एक पावर बटन और ऊपर की तरफ यहाँ पे डिजाइंड फॉर रेनो टेक्स्ट लिखा हुआ है। एक बात जो यहाँ पे बहुत ही अलग है कि यहाँ पे आपको नाइट टाइम में जो कैमरा लेआउट है वो यहाँ पे ग्लो करेगा। तो ये एक बहुत ही डिफरेंट तरह का फीचर यहाँ पे ओप्पो की तरफ से दिया गया है। तो बात करें डिज़ाइन और बिल्ड क्वालिटी की तो पीछे आपको देखने को मिल जाती है मैट ग्लास फिनिश और इसी कलर कॉम्बिनेशन में बहुत ही ज़्यादा यहाँ पे ब्यूटीफुल लग रहा है ये डिवाइस। यहाँ पे आपको रेनो ग्लो का टेक्स्ट भी देखने को मिल जाता है और ऊपर की तरफ यहाँ पे ओप्पो भी लिखा हुआ देखने को मिलता है। तो आप मुझे कमेंट्स में बता दीजिएगा कि आपको ये बैक डिजाइन कैसा लगा। इसी के साथ में यहाँ पे आपको क्वाड रियर कैमरा सेटअप भी दिया गया है। प्राइमरी है सिक्सटी फोर मेगापिक्सल का लेंस, बाद में है एट मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड, टू मेगापिक्सल का डेप्थ और टू मेगापिक्सल का मैक्रो। तो ये रहे कुछ इमेज सैंपल जो कि इसी फोन से खींचे गए हैं। प्राइमरी लेंस की क्वालिटी तो यहाँ पे आपको बहुत ही अच्छी देखने को मिल जाती है। उसके साथ में जो अल्ट्रा वाइड एंगल लेंस है वो भी यहाँ पे अच्छा परफॉर्म कर देता है। तो यहाँ पे डेफिनेटली Reno 4 Pro के कंपैरिजन में यहाँ पे कैमरा भी इंप्रूव किया गया है और 64 मेगापिक्सल का रेजोल्यूशन होने के कारण यहाँ पे आप बहुत ही ज़्यादा जूम कर सकते हो और यहाँ पे आपको बहुत ही ज़्यादा डिटेल्स भी देखने को मिल जाती है। तो डेफिनेटली यहाँ पे रेजोल्यूशन बढ़ते ही यहाँ पे क्वालिटी भी बढ़ चुकी है। फिर भी अगर यहाँ पे एक डेप्थ सेंसर की जगह टेलीफोटो लेंस दे देते तो ज़्यादा अच्छा होता। अब बात करें परफॉर्मेंस की तो यहाँ पे हमें देखने को मिल जाती है एट जीबी की रैम और उसी के साथ में है वन ट्वेंटी एट जीबी की इंटरनल स्टोरेज। हालांकि यहाँ पे twelve G B plus two fifty six G B का भी एक वेरिएंट हमें देखने को मिलता है। उसी के साथ में यहाँ पे जो चिपसेट है वो है मीडियाटेक का डायमेंसिटी थाउजेंड प्लस वाला चिपसेट जो कि बहुत ही पावरफुल और फाइव जी एनेबल्ड चिपसेट है मीडियाटेक की तरफ से। अगर हम इसे हुआवे के फ्लैगशिप चिप किरिन नाइन नाइन्टी से कंपेयर करें तो आप देख सकते हो कि ओवरऑल यहाँ पे स्पेशली जीपीयू के मामले में मीडियाटेक आगे निकल के आ जाता है। तो यहाँ पे परफॉर्मेंस में आपको कोई भी कॉम्प्रोमाइज़ देखने को नहीं मिलेगा और ये जो डायमेंसिटी थाउजेंड प्लस वाला चिपसेट है बहुत ही कैपेबल है और यहाँ पे आपको कोई हीटिंग इश्यूज भी देखने को नहीं मिलते। तो यहाँ पे आप बहुत ही हाई सेटिंग्स में गेमिंग भी कर सकते हो और यहाँ पे अच्छी परफॉर्मेंस आपको देखने को मिल जाती है। बात करें सॉफ्टवेयर की तो यहाँ पे आपको देखने को मिल जाता है ओप्पो का लेटेस्ट कलर ओएस 11।
और इसी के साथ में एंड्रॉयड 11 भी आउट ऑफ द बॉक्स दिए गए हैं। यहाँ पे आपको बहुत ही ज़्यादा कस्टमाइजेशन के ऑप्शंस देखने को मिल जाते हैं, जैसे कि आप यहाँ पे अपने आइकन्स का शेप और साइज़ भी यहाँ पे अपने मन से बदल सकते हो। उसी के साथ में यहाँ पे जो ऑलवेज ऑन डिस्प्ले है वहाँ पे आप बहुत ही ज़्यादा अलग अलग तरह की कस्टमाइजेशन भी कर सकते हो। तो ये एक बहुत ही अच्छी बात आपको देखने को मिल जाती है। और यहाँ पे जो डार्क मोड है बहुत ही ज़्यादा अच्छे तरह से ट्यून इन किया गया है, जिसकी मदद से आप अलग अलग तरह के डार्क मोड यहाँ पे सिलेक्ट कर सकते हो, जैसे कि थोड़ा सा ग्रेश या फिर मीडियम या फिर टोटली डार्क। तो इस तरह का कुछ डार्क मोड आप सिलेक्ट कर सकते हो। बाद में जो फ्लोटिंग विंडो ऑप्शन है वो आपकी मल्टीटास्किंग को और भी ज़्यादा ईजी और सिंपल कर देता है। तो यहाँ पे बहुत ही ज़्यादा अच्छी तरह से यूज़र को ध्यान में रखते हुए यहाँ पे कस्टमाइजेशंस की गई है। बात करें बैटरी की तो यहाँ पे आपको देखने को मिल जाती है 4350 मिली एम्पर्स की बैटरी और इसी के साथ में है 65 वॉट का सुपर वुक 2.0 चार्जर, जो कि आपके फ़ोन को 0 टू 100% सिर्फ 40 मिनट्स में चार्ज कर देगा। तो यहाँ पे आपको बहुत ही फास्ट चार्जिंग स्पीड्स भी दी गई है और बैटरी बैकअप भी अच्छा देखने को मिलता है। तो यही था एक कंप्लीट पैकेज ओप्पो की तरफ से। फाइनली बात करें प्राइसिंग और अवेलेबिलिटी की तो अभी के लिए तो ये सिर्फ चाइना में अवेलेबल है और इसकी प्राइस शुरू होती है three three nine nine yuan से, जो कि होती है around thirty eight thousand Indian rupees, जो कि eight G B plus one twenty eight G B RAM variant की है। और twelve plus two fifty six G B variant की प्राइसिंग शुरू होती है three seven nine nine yuan से, जो कि होती है around forty two thousand Indian rupees. तो इस तरह की कुछ प्राइसिंग और अवेलेबिलिटी हमें देखने को मिल जाती है। इंडिया में भी ये फ़ोन जल्द ही आने वाला है। तो आप मुझे कमेंट्स में बता दीजिएगा कि आपको ये फ़ोन कैसा लगा और किस प्राइसिंग पे आपको ये फ़ोन देखना है इंडिया में। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा और मेरे चैनल को जरूर से सब्सक्राइब कीजिएगा ऐसा ही एक्सक्लूसिव कंटेंट देखने के लिए। तो बस आज की वीडियो के लिए इतना ही, मिलता हूँ आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।